जहारखन में भी धान सभाद चुनाओ होना है पहले चरण को लेकर 13 नवंबर को जब कि दूसरे चरण को लेकर 20 नवंबर को मद्दान होना है लगातार केंद्रिये नेताओं का दौरा हो रहा चाहे बात ग्रीम मंत्री की हो या प्रधान मंत्री की हो इस वक्त हमारे साथ बात पहुआ हुआ है इनको परिशाने क्यों हो रही है है उनको पता है भारती जनता पार्टी राश्ट्य पार्टी पर देश के कही हमारे लीडर पर तो आते हैं आएंगे भी अब कॉंग्रेस का पार्टी के भी तो राहुल गांधी आए थे तो उनको क्यों लाजमी बनता है जहां पर पांच साल तक इन्हों ने जारकंड को लूटा यहां के लोग उठागा आज अगर दिसमें सबसे अगर कोई भरस्ट राज है तो उनकों से जारकंड है तो इसको तो यहां से निकालना जो सब का दाई तो बनता है बूइवर year नेता है है और यहितने अदवासी का बेटा को इस परेकार से घहरा जा रहा है जहां लेक तरह राता-घंत्त त्रहयोग तंत्र में मालिक जनता होति है ऐसम पोलौ। प्राज़ कारणा क्या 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 है ? नंग है जनता को नहीं बताया है एक नप्यवक्तन C CCP करने वाले के अब हमें साथ दिजिये में बोट दिएये तो सब्सक्राइन फोर्ण आड़। Kahn Cum जनता ने उनका दर्षन किया, उनौने जंता का दर्षन किया, हेमाण सोरिन को तो कोई परिकर्मा नहीं किया जारहा है, शुलिए ये कहना, इसे साफ ये लगता है, हेमाण सोरिन शुनाओ बुरी तरह से हार चुकिए नहीं तो फिर इस प्रकार की सबसे ज्यादा जो असुरक्षी थे वो पीजेपी सासित प्रदेशों में ज्यारखन में क्या हुआ है कि करके व्याख्या करेंगे तो काफे लंबी समय लग जाएगे लेज़ारखन में जितना महिलाओं की साथ दूसकरम हुआ है 2022 में तो नमबर वान पर जारखन था हम नहीं का रहें निशनल जो क्राइम विरो है उसकी रिपोर्ट है जारखन सरकार क प्रकार से महिलाओं को जिंदा जला जाता है टुकडा टुकडा करके फेंग दिया जाते हैं इक हौन नहीं जाता है और रोटी तो आप कहिए कि यहां बेरोजगार ही है यहां से लोग प्लैन करें पांच वरसों में इनने कुछ किया नहीं बेखती है कौंसा उद्योग गं यहां लगा पांच साल में शरी भासने देते रहे ना और माटी के तो पूरी तरह से इन्होंने निलाम कर दिया जमीन की काकजात को फर्जी वड़ा करके इनके दलाल और विचोलिया ट्राइवल की जमीन को भी लोग बेच रहे हैं कोई इनकी आपसर सुनने वाला नहीं है चैने DCO चैने CEO चैने HDO लोग कंप्लेइन पर कंप्लेइन करता है कोई नहीं सुनता है तो अकर क्या होगा इसलि है रोटी बचाने की रोटी बेटी और माटी कि हमें तीनों ही बचाना है और उसके लिए हम लोग जंदा से कहते हैं वोट दी यह नहीं तो सब कुछ है लोग समात कर देंगे ना माबाने यहां सुरचित रहेगी ना जमीन आपकी बचेगी ना आपको रोजगार मिलेगे इ कि पना साल जिसकी बात हुई है तो डाइवर्स तो कोरोना में चल गया है जो हमें काम करने की मिला जबाना तो देज में भी था न और इतना जो नोटवा लुटा है किसने लुटा है भई मंत्रियों के सच्चिव छोड़ दीजे आप सच्चिव के नौकर के गर से 30-35 कारो कई घड़ी निकल रहा है कि है इस ओफसर के ठीकानों से निकल रहा है एंपी के ठीकानों से निकल रहा है कि किसका पिश्या है कि चंपई सुरेट एक बड़ा आप लोगों ने जिस प्रकार से मैसल दिया उनके साथ भाटनाइब चानिस वर्सों तक धारकन मुक्ति मोचा का दामा था कुल हां से टाइगर कहलाते हैं क्या लगता है कुल हां क्या कमल खिलेगा इस बिल्गुल कमल खिलेगा और मैं कहूंग लोभी नेम्रम हो या उनके भाई भी जो अंदुरन क्या उनके भावी अखिर उमर के इस पड़ाव में जेमें को अलविदा कहा दिया कुछ तो कारण होगा तो उनको खुद आत्मांतन करना चाहिए खुद चिंतन करना चाहिए पर हम तो कहेंगे केमांजी को रात में विश्वास करता है उनके जबसे रहें एक हजार रुप्या कबसे तो गोशना क्या था न है कि महानों को क्या बोलते हैं चुला ख़र देंगे दो आजारों क्या महिना पांच साल पुरा हो रहा है, कहां दिया, इनमें गोशना किया ता गरीबों को बाहतर हजार रुपया देंगे, साल कहां दिया, हम लोगों ने तो नहीं कहा था इनको गोशना करने के लिए, तो आज उनके बातों पर कोई विश्वास ने कर रहे हैं, बाभुजी का कसम खा करक नहीं तो राजनीती से सन्यास लेते, अब जब हम लोगों ने गोगोदी जी, योजना की बात की, तो आनन फरन में काविनिट से नेने लिया, कि क्या बोलते हैं, दिसंबर से पच्छी सो रुपया देंगे, वह आपने पांच साल तो सत्ता में थे, क्यों नहीं दिये, दिय जब बीजेपी ने 2100 रुपया की बात की तो जैनता बीजेपी के बातों पर विश्वास करती हैं, तो कि हाँ गारंटी होती है मोदी जी की, और मोदी जी जो गारंटी देते हैं, उस गारंटी को भी गारंटी से का साथ पूरा करते हैं. गारंटी के आपने बात की, तो कॉंदेस के मलकार जुम खड़ गया है उन्हें थिराष्टी यादिया चे, साथ गारंटी उन्होंने भी जारी किया, जिसमें कहा है कि आप लो 500 रुपर वो साड़े-4 तो में देंगे, रोजगार भी आपने कहा है, उनके ओपर कोई विश् जा रहे हैं, आज रोज समझदार है, और फिर ये टकनीक जो है ना, सोसल मिडिया, आप क्या बोलते हैं, वो सब कहित करता है, और सब जगा वाइरल भी तुरंत हो जाता है, विदिन सेकेंड हो जाता है सब को सब तो हर लोग देख रहे, आप भोल क्या रहे, कर क्या रहे, यहां क्या बोल रहे हैं, वहां क्या बोल रहे हैं, तो कैसे आपके ओपर विश्वास करें, इसलिए यह तो भालतों की काम है, उन्होंने इसी बात बोल दिया, जब राजी प्रठानिवार साथ आप पहले मुक्रमंत्री थे, आज चोबी स्वासों के जारकन को कहा देखते ह यहां जारकन को पहुंचना चाहिता हूं, आप पहुंच नहीं पाया था, अब भी समय है, सरकार बढ़ेगे, आप तेजी से दोर करेगे, अच्छा डवल इंडिन की सरकार पहले भी रही है, तो क्या उस वक्त कुछ ऐसा हुआ था काम जोड़ा है, अब जितनी आप जोजन आपने उस बीजेपी के सराज में आपने देखा, तीन नहीं मेडिकल कॉलेज भी बन गया, दो ऑनलाइन था, वह भी लटका हुए विचारा, तीन तो बन गया था, अजाद भारत में तीन मेडिकल कॉलेज था, और पिछले रगवर दाजी जमू कुंत्री तो तीन नहीं मे में का जाएं, जो साब दीकता है, बड़ा काम, मैं नहीं कहा रहा हुए, कोई इंगली में पीछे से किया, अमारी जरकार नहीं यह, मैं नहीं कहा रहा हुए. जेने दीव सवाल उठा रही है कि बाभूलाल आखिर कहा है बाभूलाल कहीं दीखने रहे हैं पर देश अधेप तो जंता के बीच में है आज मैं जब लोगों से बात कर रहा था था युल्ण ने कहा कि मैं भी तो पाटी तई करती हैं अब तो कई आपके साथ ही जहा कंटी मोश्या का जामें थामरी कई दीग जनेता भी है तो क्या लगता है कि इन उपसान होने जारा है कोई चुनाव के समय इस प्रकार के गटना है होते रहती है थोड़े को बहुत ऐसी अब प्रत्याजित नहीं होता है तो कि आप ने देखा कि बारती यंदा पार्टी ने सबसे पहले प्रत्याजियों के नामों की गोश्ट ना कि कि इसकी हमने चिंता नहीं कि हम जानते थे कह एक लोग हमारे लोग लड़ना चाहते हैं जिसको नहीं मिलेगा तो कहीं नहीं जा सकते हैं और नहीं तो हम रोग भी सकते थे हमने कहा कि नहीं हमें जिसको लड़ाना है लड़ाना है खतम बात है हम समझाएंगे वरकरों को और आ परिवारबाद की परिवासा बिल्कुल असबस्ट है जिसके नाम से पार्टी की पहचान हो और पार्टी का संचालन होता है जिसे कॉंग्रेस पार्टी है नेरो गांधी परिवार के नाम से पहचान है इस परिवार्वात करते हैं, अगर कोई भी MLMP का चुनाव लडते हैं किसी की का बिटा होते है, भवुो होते हैं, भाई होते है, चले भाई लेकिन भारटी की पहचान उनसे नहीं है ना पार्टी की संचालन वहां से होती है तो यह दोनों आप भी इस बात को समझना पड़ेगा कि दो मुद्धे खास करें टेमोग्राफी चेंग और रोजगारी दोनों मुद्धे पुरवर्ती सरकार वे थे हला कि इस वार आप मुखर उकर पर उसे उठा रहे हैं वह सवाल उठारे कि केंद्र की सरकार की विफलता है ने मुझे लगता है कि आप लोग महुत दूर चले ज हाँ लोकि उसका फोटोले लेता है अपना उसके साथ टेक करता है दूसरे दिन थाना में जमा करता है कि कि जितने भी होटले हैं उस वोटल में कौन आता है कौन रुकता है उसका डीटेल लेता है क्यों तो वही जहार खंड में कोई आ रहे हैं तो आपका काम है देखना आने का तो किसी भी रास्ते से आएंगे तो इतना सिंपल सी बाते हैं लोग इस धंग से लोग बताते हैं जैसा लगता है कि यह काम सब कैंसर कार करें क्या करें दोजार किलोमेटर बंगलाजिस की बॉर्डर लगा हुआ है नेपाल का बॉर्डर में कोई फैंक सिंग नहीं है कहीं से भी आएगा बूस्वेट जो करने वाले होंगे कि क्या मतलब है इसलिए यह कहना और मुझे तो लगता है कि आप सब लोग भी इस वात हो समझना चाहिए हम तो रहन क्या बोलते हैं चेर परिशित चेहरे है जहां हमको लोग जानते हैं उसके माली होटल वाले लेकिन तब भी बोलता है सब मैं आपके नाम से के अगरा बूट है आप आइडिक लोट है कि देते हैं मुखमंत्री का चेहरा पार्टी करेंगे जनता की दिमांड है तो पार्टी उस पर पार्टी देखती है हम उस पर नहीं देखते हैं हमारा काम है अध्याच होने के नाते पार्टी को विजय दिलाना उसके लिए जितनी सरीर में च्हमता है कितरा नंबर देते हैं अब हार आए नहीं मैं नंबर नहीं देता हूं लेकिंगे सरकार में आठीक बिलकुल मैंने बार-बार कहा हैं देखिए यह हैं बीजेपी के परदेश अध्यक्ष और राज के पूर्मुख मंत्री इन्हों ने बड़ा दावा किया है कि जब 23 नंबर को परिणाम आएगा तो 51 प्लस के साथ एंडिये गठवंदन की सरकार आएगी यानि बेजिपकी नेतित वाली सरकार आएगी जिसमें आज सुजदी और लोजपा है हलाकि कितने दावे हैं और कितनी सचाई यह तो 23 नंबर के परिणाम के बाद आएगा लेकिन फिलाल बीजेपी का दावा काफी उक्ता होता जा रहा है टीवी नाइन के लिए राची शे मैं असोप कुमार